चलो दोस्तों चलो देरें गुड़ आफ्टर्णून टुओ जो कैसे हैं सभी लोग मस्त हैं मज़ेदार चलो तो दोस्तों हम जो कर रहे हैं आज वह है लास क्लास का कंटिनेशन लास क्लास में हमने स्टार्ट किया था फैनेंशल मैनेचमेंट कुछ याद है हमारा है क्लियर हो चुका होगा कि 425 आपका फैनेंशल मैनेश्मेंट 526 आपका कंपनी अकाउंट और 515 अप्रॉक्सिमेटरी 515 तु 645 आपका OMSM तो वह 515 530 तक के जाएगा 530 से OMSM चलो होगा ठीक है चलो तो अभी फिलाल इतना है फिर धीरे आपका पोरिशन बढ़ेगा तो नेक्स वीक से मतलब आने वाले दो वीक्स तक के तो यही फोड़ास का टाइमिंग रहेगा फिर थोड़ासा टाइम एक्सेंट होगा तो टाइम किस साइड एक्सेंट होगा साथ मैक्सिमम होगा साथ बज़े तक क्या हमारा क्लास कटम हो जाएगा दो बज़े से फिर क्लास स्टार्ट हुआ करेगा तो फिलाल साथ करें फाइनेंचल मैनेचमेंट के साथ फाइनेंचल मैनेचमेंट क्या है मैं को कौन याद दिलाएगा फाइनेंचल मैनेचमेंट का मतलब क्या था कुछ समझाया था मैंने आपको जल्दी से बताओ जल्दी से जल्दी से तर आपने ब को मैनेज करते हैं हाँ बोलो हाँ इन फ्लो को यह मैनेज करते हैं बोलो येस नहीं वेरी गूट इन के साथ साथ हम आउट लो को भी मैनेज करते हैं वेरी गूट तो जब हम मैनेजमेंट की बात कर रहे हैं तो मैनेजमेंट में दोनों प्रकार के मैनेजमेंट आते हैं एक इन procurement procurement of funds in short अगर ये बात करूं ना ये वर्ड आपने कहीं पर रखा है sources of funds procurement को हम क्या नाम से बुला सकते है sources of funds यह चीज़ क्लिया रहे है चबकि टूसर क्या है है आउट्सलो का मतलब क्या हूँ वट्डी मीन बाइट लो तो आउप्लो का मतलब है अप यहां पर हम इसे बोलते हैं हाँ जी utilization of funds utilization of funds utilization of funds utilization of funds को एक और नाम से बलाते हैं इसे बोलते हैं application of funds application of funds हमारा पूरा FM का सिले बस मैंने याद है कल मैंने आपको लास्ट क्रास में एक वीडियो भी दिखाया था याद है या लास्ट क्रास में कुछ कंपनी इसकी बाते की थी मैंने आपको जैसे बताया था भाई किंग फिशर के साथ क्या हुआ अरे एक मने रुकिएगा यह प्रॉब्लम क्रेड कर रहा है एक मने रुक जे यह चला किंग फिशर एललाइन के साथ क्या हुआ था किंग फिशर एललाइन की अगर मैं बात करूं तो उसने अपने फंड को क्या प्रोपली मैनेज कर पाया नहीं उसका पूरा फोकस यो था वो पेसा कहां से अरे जोगा इस पे ज्यादा ध्यान नहीं था और एक्सपैंशन भी गलत जागे पे ज्यादा कर रहा था लॉस्मेकिंग कमपनी को खरीद रहा था चबकि खूझ लॉस्मेकिंग यह तो कहीं न कहीं उसने अपने फंड्स को प्रोपल्ली मैनेच नहीं किये आज क्या हुआ विज्जू साफ हो गया विज्जू मतला विज्जू विज्जू माल्या आज कहीं का नहीं बचा इंडिया छोड़के भागना पढ़ गया तो ऐसी कई और नाइजेशन है जिनने फेनेंचल मैनेचमेंट को पर ली फइनेंचल मैनेचमेंट की ोती तो यह प्रोब्लम नहीं आती बचाते लेति ubne अरे प्रिक्युर्मेंट अफांस के उपर भी चैप्टर है तो मैं आपका ना स्लिबस दिखाना चाहता हूं यह बाद करूं तो ।शियमी के सिलुभस में दोनों परकार केंटर हैं यह कुछड्र हो हैं जो योतिलाइजेशन आफ फंट्स की बात करते हैं और कुछ चैप्टर्स हमारे आएंगे जो बात करते हैं जो बात करते हैं किसको लेके सोसे सब पंड्स को लेके तो यह तो यह चाप्टर है चाप्टर नंबर 10 जो हम पढ़ने वाले हैं हम चालू करेंगे इस चाप्टर से यह चाप्टर है जो हमारा स्टार्टिंग हम इस चाप् का दूखत Kerry यह इंटर्डीवां विसते के चैप्टर को लास्ट में करेंगे कश धिनर्स सब बाक्म की सारी चैप्तर्स बहुत इंटरस्टिंगहं इसाड़े пятॉkar औयों तर वह इक capital budgeting या investment decision और इस चाप्टर इस रिलेक्टेट टू अप्लीकेशन ऑफ फंड फंड्स का utilization की बाते होने वाले इस चाप्टर में जो चाप्टर नमबर नाइन है चाप्टर नमबर नाइन है यूटिल sources of funds funds कहां से अरेंज करेंगे sources of funds तो चाप्टर नाइन डील करेगा sources से और chapter 10 किससे डील कर रहा है अप्लीकेशन से ठीक है चलो आओ तो heading डाले मेरे साथ करते हैं start heading डाले capital budgeting capital budgeting अब यह capital budgeting चोई सरी चाप्टर कैसा है कि very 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 simple एक तम सिंपल सा चाप्टर एक प्लस वेरी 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 important कि सिंपल भी है और important भी यह चीज प्यारे question आता ही आता है आता है तो अब यहाँ पे capital budgeting कि अगर मैं बात करों तो Capital budgeting में कौन-कौन से तोपिक संस्यो में कवर करने वालें तो हम हर चैप्टर के बाद कर लिए साफ में लिखते चले में का स॑ और उसियुय और का ये टॉपिक आपको कुछ याद दिलाएगा कुछ याद आ रहा है गया कुछ याद आ रहा है गया इस पांडेशन सीएमें फॉंडेशन में आपने सेंपल इंटरस्ट कमपॉंड इंटरस्ट का टॉपिक पर आ था यह वही चाप्तर है टाइम वाल्यू आफ मनिए फिर दूस कंचेप्ट जो हमें पढ़ना है वह पढ़ना है कैल्कुलेशन कैल्कुलेशन कैश फ्लो आफ्टर टैक्स कैश फ्लो आफ्टर टैक्स सिर्फ प्या से 料 को चैपटर में और क्या पागना है हमें इस चैप्टर में और व्सक्राप पढ़ना है क rok TV निक नहां नेट प्रेजंट वेलियो मैं यन पीवी यैसे फ्रेंड़ में और क्या पागना से इस इस एप्टर में प्रॉट लिटी ऐन्डेक्स समझना अगल फॉरफ टेबिलटी इंडेक्स सश्राइब अच्या अगर मैं थोड़ा फास्ट हो जाऊ आ प्लीज बता दीजेगा तो मैं इसलो जाओ हूँ रेट आफ रेटर्ण इन्टर्नल रेट ऑफ रेटर्ण ऐ आई ऑडर क्या यह सारे कंसेप्स अब क्या करना है कवर कुछ दूलेलियस कंसेप्स भी आएंगे सी वह स्लीनियर्स कॉंसेप्जें सबसा वह मं कमर करते हैं च्वा सबशकुन है । हर छाप्टर को हम नए पानट में पाहर हो हम City पड़ेंगेıllव रख आप्रे वाली है वह ब्हुत को हम concept number one concept one लिके मेरे साथ concept one time time value of money TVM time value of money concept one मैं आपसे पूछना जाता हूँ CMA सहाब सोच समझ के जवाब देना देखते हैं कौन जवाब देता है मान लीजे कि आज आपका बड़्य है अरे सुना ओ मान लीजे कि आज आपका बड़्य है आपको जगाने के लिए बेटा या बेटी उठ आज मैं बहुत खुछ हूँ आज मैं बहुत खुछ हूँ मेरे घर में एक चिराग पैदा हुआ है ठीक है और वह आप से बोल रहे हैं कि भाई मैं तिरको एक लाग रुपर देना चाहता हूं लेकिन आप्शन दे रहे हैं करों चीज़ां की अच से एक साल बात चाहिए उप्शन ये फूरन रहा है भाई एक लाग देना आए आज चीजयो आपसे पूछाया आज चीए कि आज से एक साँ बात चाहिए जवाब बताएए योगेता कब चीए रहेगा वो पैसा हाद आक है भुलो मुकल आज चीए यशीका ओर्वीय साथ ही योगेता बनो किव contexts यह पैसा है एक साल जाए योगेता पैसा कि पिताजी एक लागी देने वाले हैं यह समझ लेना अरे यह देखो यह तो मोग प्रीज थोड़ा प्राक्टिकल हो के बात करते हैं यह कौन यह पिताजी यह पिताजी सुबह सुबह आये तुम्हें जगाने के लिए यह कौन है यह है आप यह आप आपका कहा है बड़े 1,000,000 रुपीज कब चाहिए आज चाहिए कि आज से एक साल बात चाहिए एक लागी देना है लेकिन कब चाहिए यह पूछ रहा है आप से बताए मुकल जी बताइए कब चाहिए पिता जी इतने खुश आप से पटाओक बड़े चाहिए पैसा मुकुल खुश्वू बताइए कब चाहिए पैसा अब बोल सकते हैं बोलो जल्दी अब अरे पहले ये तो बता दे कि पता जी से ये तो बता पता जी पूछ रहा है कब चाहिए तो ये तो बता आज चाहिए कि आज से एक साल बात चाहिए आप क्या बोलोगे अगर मैं आपकी जगह उता चलो चोड़ो और तुम नलाएगो तुम मतलब गेम में पार्टिसेटी नहीं कर रहें नलाएगो तो मैं बताता हूं मैं तुम्हारी जगह होता नहीं तो पिता जी ऐसाही नहीं अब्याइब यकबण आज नहीं अपकिए गendaग पटकी बोलेंगे howling hunting a Aww अपीछ नहीं है कर दो तो अब एगन ने कि पटा जी को या मैं पिताजी को दो मुझे साल बात नहीं है मुझाओ बीभर अपीड हूं तो पिता जी पूछेक और रीजं की रीजन तो दो कि क्यों आप भी चाहिए तो मैं पिता जी हो सबसे पहला डीजन क्या दो को help करना चाहे तो helpe सकता है जल्दी अतौ पिता जी को सबसे पहला रीजन क्या LIKE मोकुल ने बोल दिया कि सर पिता जी को हम सबसे पहले बताएंगे investment opportunity investment opportunity हम यह बताएंगे पिता जी को कि पिता जी पिता जी देखो मैं आप का ही बेटा हूँ आप businessman हो तो मैं भी बहुत बड़ा बिजनसमें हूँ आप खिला रही हो तो मैं बड़ा वाला खिला रही हूँ आप आज एक लागों पर मुझे दोगे अगर मैं बैंक में जाके रखूआ तो बैंक मुझे क्या देगा इंकरस्ट देगा बैंक मुझे क्या देगा इंकरस्ट देगा कितना इंकरस्ट देगा मान ले तें 10% तो आज से एक साल बाद मुझे कितना मिलेगा एक लाग तो मेरा और बैंक की तरफ से मुझे कितना मिल जाएगा दस पर सिंग के साफ से दस जार और तो मेरा वही अमाउन कितना हो जाना है आज से एक साल बाद एक लाग दसदा आप मुझे एक लाग आज दे रहें लेकिन बैंक के अगर पैसा देदुआ तो बैंक मुझे एक लाग प्लस दस परसें एक लाग दसदा देगा तो आज मेरा इंवेस्मेंट अपरचुनिटी यह चीज़ है यह रहे पिताजी आप अगर मानने मैंने वह पैसा इंवेस्मेस नहीं भी किया तो भी मेंको आज इसलिए पैसा चाहें कूःक्ष इन्फिलेशन है आज हगर चीज़े खरीड सकता हूँ आज एक Buffalo सचीज़े खरीड सकता हूं वह आज से एक साल बात मुझे नहीं मिलेगा उतने ही पैसों में अरे मैंने अगर आज आज मान लीजे मैंने बाइक खरीद ली तो एक लग की बाइक आ रही है वह आज में खरीद सकता हूं लेकिन आज से एक साल बाद बाइक की प्राइस भी बढ़ जाएगी इंफलेशन के करन तो आज हम आज वही बाइक के आज क्यों चाहिए पहला रीजन है इन्वेस्मेंट के लिए डूसर इसन इंफ्लेशन विट इन्फलेशन बलता जाता है विट पाइव गुड्स की वाल्यू बलते जाती है और मुनिकि वाली। चंज होते रहती है तीसरा डीजन और सबसे इंस एंप्टें दिसर आ जाएगी न आप पता जी को बोलोगे पिता जी उसका मतलब क्या हुआ सभी लोग बोलते कि वह आज पैसा हो नचाहिए आज क्या आज अगर पास और फिर्ट का चाहिए तो हर जण बोलेगा आज क्या आज कि यह जीसब कर इसके मेजर ली यह वीजल तीन reasons है तो आपको नहीं लगता आज का एक रुपए है आज का एक लाग आज का जो एक लार के वो एक साल के बाद के बढ़ाबंद नहीं इतों करेको को तो अज एक लाग का benefit मेरा एक लॉपर मिर रहा है वो एक साल बाद उसी एक लग से ङरे Pro पा किए अरे भाई पानी को चब तक प्यास लगती है और पानी पिटेओं और चब तुमें प्यास नहीं है तब पानी पीतेओं तो चुकून दिल में शान्ती कंम पिंती है उ das लगियोत प्रğaनी पियो तो वही बात है वही जी बात ऐसे वाहते हैं दिलकों शान्ति कम मिलेगी आज मिलेगी आज मुझे पैसा देदो आज मुझे पैसा देदो कि likewise से आज जो एक लगई की मत और वाथ से 1 साल की बाद उसी एक हें मनिकी जान्न पो किर whisky वे ड्क रही है वेक डाइमा टाइमेnd एक लाख में गांधी जी कर लोट आते मानलो विक नोटाइगे 5090 वहीं एक साल बादी जी के को बीड़ आज़ाइब के पाचास नोटी आएंगे एक लॉक में एक लाख एक लाख ही है ऐसकंदक कर लाख लेकिन उसने ज़से जो भैनेफिट डराइव होगा है वह भैनेफिट होャ bef लगार नहीं नहीं को यह बात समझा क्या एला हुआ तो सिंम्बल सी बात है लिखे मेरे साथ एह ने डि purchased रुपी नाल है वर्थ रुपी रसी तोड़े इस दिफरेंट रुपी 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 तोर्ट रुपी रुपी रे रुपी, क्योंकि हमें रुपी रुपी देयंो ув Вам को अाल है as time, this is known as time value of money, this is known as time value of money, with time, money, value change, reasons for TVM, TVM's reasons, TVM's reasons, this is three reasons, this is three reasons, investment opportunities, two inflation, future uncertainties, the पहला reason, investment opportunity, तूसा, inflation, तूसा, future uncertainty, हो गया क्या लिखके हैं? चलो, लिखके हो गया, सभी का आगे लिखे हैं, basic terminologies, अब कुछ basic terminologies की बात करेंगे, जयान से सुनेगा, सबसे फेला, बेको बताओ, जयान से, आप मुझे बताना, मज़ा तो तब आएगा, कोई bank है, bank का नाम है SBI, bank का नाम है SBI, अब imagine कीजेगा, कल मैंने याद है, आपको last class वे पूछा था, भाईयों और मैंनो, आपने KBC गए, और KBC मैं, आपने 7 करोर जीता, यह 7 करोर रुपे का, करो के क्या? तो तुमने बोला था, सब 2 करोर का तो टेक्स चला जाएगा, तो 5 करोर बचेगा, उच 5 करोर में से कुछ हम शॉपिंग करेंगे, कुछ हम घुमने फिरने में करश करेंगे, कुछ का घर खरी देंगे, और तो बचेगा, हम bank में जाके रख दिंगे, वेरे, तो 8DN, अगर म जमा करके आए, 5,0,000,000 रुपई जमा कर गार, और बैंक ने मझे फ्योचेम प्योचर में, मुझे 1,0,20,000 रुपई दिन्द एक साल बात,ka मैं आज बैंकने जा रहा हूँ जमा कर रहा हूँ एक लग आज से 1,00, lots से एक साल बात, when बैंक मुझे 1,00, 20 हजाल दे आप से पूचा चाहता हूँ मैंने कमाई कितने की विरी कमाई कितने क्यूए तो आच मेरी कमाई हुए यह 20,000 की वेरी गुड तुइंटी डाउजन की अब आपको नाम करन करना नाम बताओ इस एक लाग को हम किस नाम से बलाता है जो आज मैने बैंक में एक लाक रुपर जमा किये इस को किस नाम से बलाते बछक्तन में पर आइवाखनंक इनओ olur त OH I मैं इसको आप जो पूलते हो प्रिंस य्फ़र भिंपल इसकौन नाम से इंटा में पूलाते हो प्रिंसिखल या प्रिंसेभल बोले या पधेंट वैल्यों क्या आपको मीनिंक समझ वाया ने से बाहलु का मित्रब समझ वाया थेोप typing सा44 प्रेग्ण दूर्मले ज्रैन्ट म्द्म इंद से यह इसी कहीं दूसरी नाम करेंं Tob Warriors drills या इसी को घुरिया नाम कहा है liquid लिखे comment eh present value या it present value लैंने कि से हमोंगर के दी संभाहिए कुछे की अमाउंट कि तो मीनिंग उसके नाम से क्वेंगर हो रहा है present value या principal नतलब आज की वैल्यू इन्नी में भी लेकलो आज की वाल्यू प्रिजेंग वैल्यू कि वैल्यू या प्रिंसिपल को आज की वैल्यू बोलते है इनिचल अमाउंट विच इस इन्वेस्टेड और रिसीव तोडे रिसीव तोडे रिसीव तोडे रहे निक्स चल्दी से बताना, चल्दी से बताना एक लाग बीस हजार को क्या बोलोगे है एक लाट बीस हजार को हाँ वाँड मिचरीटी वैल्यू बोलते हैं आप इसे इसे आप बच्पन में अमाउंट के नाम से बलाते हैं आप इसे पर मुझनी है प्यूचर वैल्यू या सिंपल है इस चलो आज में इको बताएं तो से किन्ड क्या है अ हिशे केंड ए फ्यूचर वैल्यू या इमाउंड या इस ही और आपने जो बताया मेच यॉरीटी वैल्यू maturity value the amount of money to be paid of the received in future नहीं को से वाल्य की नहीं है यह कौन सिवेल्य वेशची की वैल्य वेए क्या बात समझाव गेर चले निक्सिए इसे क्या पूदा होगे कि सूब बीश अजार आप को मिला वट डिस दिस मैं वैडिस दिस बैरिवोड इन्टरस्ट इंटरीस क्या हो गया हमारा थर्ड ट्मलोजी हो गयाि हिंक्रेस्ट इंक्रिस्ट तो इंक्रेस्ट क्या है दि difference between future value and present value अगर सही माहिने में देखा जाए तो यही तो है जब आप future value में से present value minus कर दो तो आपको क्या मिल जाएगा interest मिल जाएगा इसे आप कई बार ये भी बोल सकते हैं थे amount amount received चलो तो interest क्या हो गया future value minus present value तो आपने एक लाग 20,000 में से एक लाग माइनस किया तो 20,000 जो बचा वो आपका क्या हो गया interest अब इसी चीज को बताओ interest दो प्रकार के थे याद है बच्पन में हमने परें interest दो प्रकार के होता है एक होता है simple interest और एक होता है compound interest compound interest बताइए simple interest और compound interest में अंतर क्या है very good तो अगर मैं बोलू simple interest plus its interest on principal value only principle या फिर present value only present value only compound interest अप्रिश्यूर्व में जो प्रिंसेपल या फिर रस निया है नहीं its interest on principle सब्सक्राइब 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 इस वीरेबंग अपने कस्टमर से बोल रहा है आप हमें एक लाग रुपए आज दो आज एक लागों पर दो हम आपको हर साल चो इंट्रेस्ट देंगे हम आपको हर साल चो इंट्रेस्ट देंगे वो देंगे 10% पर आयनम simple interest 10% per annum simple interest अब आप मुझे बता हो एक लाग है एक लाग आज आज हमने जमा किया अब मुझे हर साल कितना मिलने वाला है 10% तो एक लाग का 10% कितना हो गया 10,000 तो दूसरे साल भी एक लाग का 10% तसजार तीसे साल का भी 1,002,000 दसफेंट दसजार यह यह चीज़ क्लिया रहे हैं तो हर साल प्रिंसिपल अमॉंट पे क्या मिलने वाला है इंटरस्फ मिलने वाला है अगर मैं बात करूं हमारा टोल इंटरस्ट टोटल इंट्रेस्ट कितना हो गया टोटल इंट्रेस्ट तीस अजार हो गया और हमारे को तीन साल बाद बैंक कितना पिमिन करेगा एक लाग तीस अजार क्या यह बात समझा की नहीं समझा एक्तम सिंपल चीछ सभी को समझ भाई यह चलो ताच अगर मैं टोटल इंट्रेस्ट की बात करूं तो टोटल इंट्रेस्स हमारा कितना हो गया थर्टी डाउजन और हमारा फ्यूचर वैल्यों हो गया कितने का एक लागती सजा लेकिन अगर मैं बात करूं मान लीजे SBA का competitor भूलो कोई बैंक का नाम बताओ SBA का competitor I C I C I C I C I C I C I C I C I C ignant को कंपीट करने के लिए SBA BANK को कंपीट करने के लिए उसने क्या किया उसने भी scheme निकवरी वह बोलता है कि customer ची में एक लाक दो और समर पूच्छ से भाई आप लेट आप इंडरस्ट किटना औरह आप हम इंटरस्ट कितना दोगे dosta हम भी 10 परिस से आप को देंगे जो एकस भी आई डियरा है वैसे हम भी देंगे लोग बोले हैं हम तुम्हाइं पास कियो है आई सी आई सी आई हम शांगे कि यूद्न बैंक कभी दूब सब्सक्राइब को तो बोला कि एन पर श्टॉंट हम देंगे लेकिन compound interest देंगे अब लालच आ जाएगी अब लालच आ जाएगी किस चीज की लालच की देखो अब चब interest लगेगा ना तो पहले साल तो किस पर लगेगा principal amount पे तो एक लाग का आप कितना कमाएंगे 10% कितना हो गया 10,000 एक लाग का 10% कितना हो गया 10,000 लेकिन जब दूसरे साल की पार आईगी और दूसरे साल Inkας लगएगा तो दूसरे साल एक लाग प्रेनेई लगेगा एक लाग कि लक्रेस दैसल इस पर आप क्या लगेगा 10% इसका मतलब मेरा दूसरे साल का interest कितना होने वाला है 11 जा क्या बात सम्झा के नहीं समझा है अब मुझा तो तीसे साल का क्या होगा तीसे साल का तो तीसे साल में भाई और मैंनो एक लाग दस अजार प्लस ग्यारा जार इस पर दस परसें का इंटरस्ट लगीगा तो यह कितना हो गया बारह जार एक सो तो आगर ध्यान से देखा जाए तो पहले साल हमने दस अजार का कमाया दूसरे साल हमने प्रींसपल प्लस इंटरस्ट पे फिर कमाया 30 साल के इंड्ट की बात करो तो मेरा 1,33,100 हो जाएगा तो अगर मैं बूचूँ हूँ टोटल इंटरेस्स कितना हो गया तो टोटल इंटरेस्स जो हमने कमाई की 1,33,100 तीन साल बार जबकि उसमें से लगाया कितना 1,00,000 तो हमारे ही है जो 1,00,000 मैंने लगाया वो हमारे ही है तो 1,33,100-1,33,100 is our total interest क्या यह बात सबको समझा रहे है और future value कितनी हो गई future value हो गई 1,33,100 यह हमारी future value हो गई क्या बात समझा सिंपल इंट्रेस कंपाउंड इंट्रेस में फरक समझा क्या तो सिंपल इंकर समांड इंट्रेस में फरक यह कि सिंपल इंट्रेस में 111 001 0000 प्लस 12100 कितना हो गया वन लाक 3310 क्या यह बात समझ लिए रहे चले तो अगर मैंस इंपल इंटरेस्ट की बात करूं तो सिंपल इंटरेस्ट क्या हुता हैं अब इंटरेस्ट निकालने का फॉर्मला पी इंटू ऑर इंटू टी अफॉण हंडर्ड इंपल इंट्रेस्ट निकालने का सबसे चिलर फॉर्मॉला तो सिंपल इंट्रेस्ट कैसे निकाला जाएगा बोलो पी इंटू आर इंटू टी अपॉन हंडर्ड आप आई बोल सकते हो आप आर की जगे कई लोग आई भी यूज करते हैं कोई दिकर ने पी का मतलब है पी का मतलब है प्रिंसिपल या फिर प्रेजेंट वैल्यू आप प्रेजेंट वैल्यू भी यूज कर सकते हो कोई दिकर ने आर का मतलब क्या है रेट ओफ इंट्रेस्ट रेट आप इंट्रेस्ट या आप सिंपली इंट्रेस्ट भी बोल सकते हो ती का मतलब क्या है ती का तरफ एनम दिया है तो आपका टाइम भीविवद आनला होना चेह है अगर स्धाने लेखए अघ्ट पर और नम हमें तो टाइम भी परना मोना चेह ये चीज पर ₹ रहे ये सर इसका मीनिंग सम्जाना समझा दुआ नेकिंभी पहले इंट्रस उफ़ा हूं दिखण क्या से निकल तैब बताए ये कंब़ान इंकर सके से निकला अगर आप ध्यान से देखो यहां पर तो तो प्रिंस सिंपल इंटरस निकालना बहुत सब्सान था क्योंगी सिंपल इंटरस का फॉर्मॉला एक लाग या आपने एक लाग का 10% लिया और आपने कितने साल से मल्टिप्राइग इ Om साल से तो यहां पे सीधा 30,000 निकल गया तो simple interest निकालना बहुत ही ज्यादा आसान है simple interest निकालना लेकिन जब मैं compound interest की बात करता हूं तो compound interest का सीधा सीधा कोई formula नहीं है compound interest के लिए पहले आपको निकालना पड़ता है future value और फिर उसमें से minus करना पड़ता है present value तो compound interest directly नहीं निकल सकता no doubt direct formula आप बोल सकते हैं सब्सक्राइब 1 प्लस आइसे करके आप बोल सकते हैं तो आप चरह ध्यान से समझेगा कि compound interest का निकलता कैसे तो compound interest निकालने का तरीगा compound interest आएगा future value minus present value करके कंबाउंड interest हमेशे ऐसे ही आएगा आपको क्या निकालने परेगी हमेशे future value और future value में से present value minus करने परेगी तो 1,33100 आपने किया है आपको future में मर रहा है जिसमें से 1,1,001 लाक आपका है और 1,33100 आपको future में मर रहा है तो 33 100 आपने चाहिए आपका का इंट्रस्ट है कर ये बात समझा तो भाई यहां पे ये ये फूचर वैल्यू के से ने करेगा तो फ्यूचर वैल्यू का एक फॉर्मूला होता है फूचर वैल्यू इस इकल टू प्रेजेट वैल्यू वन प्लस आर्ट टुटी पावर एंड मैं आपसे रिक्वेस्ट करवा आपने आई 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 करोके पढ़ रखा होगा आज को तो मैं आपको रिक्वेस्ट कर्ण जैसे मैं आपको बता रहा हूं वैसे कर लोग लोगे तो बाद-बाद ना थोड़ा बहुत कंदूजन होगा आगर आप पुराना याद रखो कि और ये वाला पर भाहोगे तो तो जैसे मैं समझा रहा हूं वैसे समझ लो इसी कोई बच्पन में आप इसको ऐसे लिखते थे बच्पन में amount is equal to principle one plus r to the power n कई लोग r की जगे अगर आई लिखते थे तो amount is equal to p one plus r to the power n लेकिन मैं बार-बार बो रहा हूं अब हम थोड़े से बड़े हो गए तो यह चल्ले वर्ट यूज नहीं करेंगे amount और प्रिंसिपल नहीं future value present value वर्ट यूज करेंगे तो future value कैसे निकलेगा तो इस पर प्रिंस्पल प्रेजेंट वैल्यू वन प्लस r to the power n जिसमें n का मतलब क्या है n का मतलब है number of times compounding इस दन number of times compounding is done यह चीज़ करें पीवी का मतलब तो आपको पता ही होगा present value इसे मुझे समझाने की ज़र्वत नहीं और r का मतलब क्या है r का मतलब है rate of interest per period rate of interest per period लिख लीजे फिर एक करके हम questions करेंगे आपको और समझेगा एक करके सारे questions करेंगे आपको बहुत आराम से समझेगा पहले लिख लीजे चल्दी से लिख लीजे हो गया लिखके तो ठंसब दिखा दीजेगा तो मुझे समझ माँ जाएगा कि हां मैं को आगे बादना आप चैन्डर का हो गया खुश्पू इशिका वेरी गोड मुकल का भी हो गया रश्मी आप आच लेट आएं योगेता चल्दी चलो हो गया सभी का योगेता कभी हो गया है चलो क्या क्याट है अब एक एक करके क्षिशंग सभाते हैं चल दी से आओ चल दी से आओ कुछ गूंस करने वाला है को देखिएगा कहा गया का गया आपको नहीं इसे में करा देता हूँ लेखो एक्जामपल मेरे साथ लेखो प्रेशेंट वैलयू दिविये एक लाक प्रेसेंट व्यालिव है एक लाँ ठीक है आपको टाइम दिया हुआ है टाइम दिया है 3 YEARS आइम दिया हुआ है 3 YEARS आपको रेट अफ इंट्रेस्स दिया है 12% रेट आप इंट्रेस्स 12% पर आन्यम आपको कैलकुलेट करना है है calculate simple interest and compound interest calculate simple interest and compound interest चला कौन पहले answer निकालेगा चेक करना चाहता हूँ आपको लिख के भेजना अच्छा कोई बात नहीं बेटा रश्मी कोई बात नहीं होता है वीडियो ज़रू देख रहे हैं न आपके चलो चल दी से निकालो मैं देखना चाहता हूं मेरी क्लास का असली हीरा कौन कौन करेगा कौन करेगा झाल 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 योगेता का आगया, मुकुल का आगया, और किंगिन का आगया, इशिका का आगया, चलो, इपर चेक करते हैं, क्या आपका सही आंसर आया है की नहीं, योगेता हैं, तर ऐसे क्रेशिन के एग्जाम में आते हैं, हाँ, हम बेज बना रहे, कैपिल बरजेटिंग को हमें स्टार्ट करना है तो उसके पहले बेज बना रहे हैं, हम पुराने कंस्प्स को रिवाइस कर रहा है, जाओ, सबसे पहले सिंपल इंटरस, कैसे आया, संग हारे बाना है एक सहानी सबंफ दिवाइब द्राइघ यह एक ट्वना थाटी6 LE GLA — कि यह कितना अब होगया 3600 विर रहे अब हमें क्या निकलना है हमें कंपांड में किस कफ फोमुला क्या है प्रिजले टर्शाइक priests फीचर वैलू माइनस प्रेशिनल सब्ससे परेज को यहां पर किया निकालना परेगा सब्सेंट मुझे। requirements ओसप्र न करने हैं? अब मुझे बताएए फिरेजन वईल्यू एक कि टीए वन लाक वन लाक वन प्लस आर रेट बोलो कितना रेट है बारा परसे बारा परसेंट मतलब 12 फील फार्न को पोइंट वन तू भी लिख सकते हैं 12% % % divided by 100 तो उसे क्या लिख सकते हैं .12 तो .12 अब का एन जो है वो कितना है एन है 3 एन का मतलब क्या होता है years नहीं होता एन का मतलब समझ लेना एन का मतलब होता है number of times number of times compounding is done number of times compounding is done अभी एक साल में एक बार हो रहे है तो तीन साल में तीन बार हो रही है फिर यह चीज थोड़ा और अच्छे से समझाएंगे सम्झाएंगे जब मैं कमपाउंड इंट्रस को ब्रबाव पढ़ाऊ अब आपको निकालना है इसकी वैल्यों कैसे निकाला आपने अपने कैलकुलेटर में कैसे सॉल पोईंट वायद वन पॉइंट वन टु की खुपरी पर तीने तुट हे पावल क्रूपरी मातल पावल तो जाए यह वन पॉइंट वन टू कि खुपरी में थीने टोपने से सॉल्सक्वन तो बहुत सिंपल है आपको कैलकुलेटर में क्या तर्ट तइक करना आपको ठाइब को काल कॉलेटर में टाइप करने है 1.1 2 इंट हुए इक रिःक त्रिफ्व कर भडवा ह्प कस्कोर हें सब जानते हैं कि घतना herd 25 25 25 25 5 का kyu निकालना है तो फाइट कुब है में पता है 125 होता है अब फाइब वाएब क्यों मैंने कदना है तो मैं क्या करूँ फ्म क्रेस करूँलोटर में यह जोब Diamond को कुट्नी बार दबाएंगे दो बार दबाएंगे क्यों इकॉल टूबार वीफोर सिंपल ए यह ही ए जो एक कंभार एकॉल तू कॉल टू दबाना पड़ता है में क्या बात सम्झा आपके कल्कुलेटर में अंसर आ गया होगा फाइ इंटू इकोल टू दो बाद दबाए रहा है कि अपका कुल मुझे आंश्र बता ए चलती से बताना नाइन टु लिफ यो फाइब 9 to the power 5 का answer क्या आएगा 9 to the power 5 answer बताओ चल्दी बहला answer 9 to the power 5 का answer calculator में निकाला होगा आपने very good 59,049 यह चीज़ क्या रहे है कैसे आया 59,049 9 into equal to कितनी बार दबाओगे 4 बार clear चल्ये सभी को clear हो पारा है तो अब मैं यह को बता हूँ यहाँ पर भी मुझे निकालना था तो मैं 1.12 क्योंकि पावर में 3 है तो 2 बार इंटू 2 बार equal to दबाओगा इंटू 1 lakh तो यह आगया 1 lakh कितना आगया यह 1 lakh 40,492.8 तो 4.93 ले ले लेता हूँ तो फ्यूचर वैल्यू है 1 lakh 40,493 माइनस 1 lakh माइनस कितना 1 lakh तो बताइए आज compound interest कितना आया 40,493 क्या सभी को समझा Yes or No clear है आपको लग रहा होगा सर एक्टम चिल्द चीज़े करा रहे हो आप क्यों करा रहे हो बहुत important है इसलिए करा रहा हूँ पेटा अभी देखना चीज़ें turn around होने वाले है example number 2 से आपको समझेगा example number 2 Mr. X invested rupees 5 lakhs in a bank for for 2 years 11 months for 2 years 11 months at 12% per annum calculate future value maturity value आपको calculate क्या करना है maturity value calculate करना है हाँ जी चन्ता चवाब चाते है दो साल 11 महीन है पांट अंसर पांट प्रहूं क्राइब ऑप ऌशओ क्ष चेमना ही आपल क्राइब 있는 चाहड़ आप साल 23 Marc आप साल 24 चाहा BBQ जी झाल झाल चलो answer आना चलो है लेकिन अभी एक ही कही आया है इशेका कही आया है बाकी लोगों का क्यों नहीं आया हजा वो 6,75,000 है मोकल का भी answer आया 6,75,000 योगेता का भी answer आया 6,75,000 पहले तो मुझे यह बताओ 2 years, 11 months त्यान से सुनना क्या 2 years, 11 months is equal to 2.11 years पहले आता हूँ, 2 years, 11 months is equal to 2.11 years क्या ये सही है क्या ये गलत है very good ये सही नहीं है ये गलत है ये गलत है तो सवाल इता है सही कै आपको समझना है एक बात नहीं अगर आपने 3 years लिया है तो भी आपका अंसर गलत है तो जो लोगों ने यहां पर आंसर दिया है और अगर आपने 3 years लेके किया है आपका अंसर गलत है आपका अंसर गलत है मैं इसलिए बोला था कि आपको आप समझना है मैं simple interest compound interest इतना simple chapter क्यों करा रहा हूं क्योंकि यह समझ ना है कि क्या रीजन है यज कर लगोट जाता है एक महिने में बहुत चेंज कर आता है आज इमाजन करो बैंको को करोरो रुपया जाता है एक महिने कि इनकेस भी करोरों में चले जाता है बैंकों का तो तो दो साल ग्यारा महिने को तीन साल नहीं ले सकते तब कुछ करना पड़ेगा वही तो सीखना है वही तो समझना है जड़ा ध्यान से देखो ध्यान से देखो मैं को बता हो कि 24 months is equal to how many years कि यह सभी अग्री रहते हैं कि नीगते 24 months is equal to two years सभी लोग मानते ना जानते हैं पैचानते हैं बच्पन में पर आया गया था एक बार बता हो चैसी मैंने बला 24 months तो आपके दिमाग में आ गया दो सार तो बताओ 36 months 36 months 3 years 48 months 4 years 60 months 5 years 60 months 5 years तो आप निकाल कैसे रहे हो और निकाल कैसे रहो चैसे मैंने चैसी बॉला 12 month तो मैंने पैल मन तुमाहें दिमाग में आ गया एक साल मैंने वोला 24 months तुमाहें दमाग में आगया है दो साल तो दिमाग calculation कैसे कर रहा है इतनी जल्दी वो कैसे कर रहा है वो ऐसे कर रहा है जब months को years में convert करना है तो वो बोल रहा है divide by 12 करो सोच के देखो 24 months divided by 12 is equal to 2 years 36 months divided by 12 is equal to 3 years 48 months divided by 12 is equal to 4 years तो अगर मुझे months को years में convert करना है भाईयों में तो मुझे क्या करना पड़ेगा दिवाएर डिवाइट पायश करना पड़ेगा लेकिन मुझे years को month में convert करना है मुझे years को month में convert करना तो फिर क्या करना होगा multiplied by 12 सी globaliper के एक करना पर रहर है यहां पर तरह चैनल है कि औरो यहां पे मल्टिप्राइब करना पर दो साल मताब 24 महीने दो साल अगर दिया और पूफ़साह कितने महीने मैं तो आप क्या बता होगे चाब इस महीने उझा कई से ने का लोगे लगत कितने महीने ये निकालना तो आप मुल्टिप्लाइग खरो ट्रॉइल से आ जाएगा सब्सक्राइब इसका मतलं मुझे मंस को यह से tervide कर आप करों ओमजे याज को मंस मैं समय मृत करना तो मैं मुल्टिप्लाइग पर मास्तिक नाज़ी करना है तो ज्यादा होते हैं तो महीनों को छोटों मैं इक साल वैस्ट मेहने दो साल तो मुझे क्या करना अगर महीने को यह यह मैंत और इतना बड़ा मैंने दिखाए महीने को को यह से अचया करना है तो मैं क्या करना बड़े से शोते में मैं से ययू आना ना यह यह से मुल्टिस्थ करना है मन्स से यह यह मज़नग इहना है मुल्टिप्ल्थ मॉक्ष और यह सबत गया है अब मेरा सवाहल आपके सामने फृर से आगा दूरम finely दियारा मेन इसको से लिए तो यहां पर मैचिंग कि समें दिया है मैं निकालना पड़ेगा मतलब मुझे टाइम को टाइम को याद है सिंपल इंट्रेस्ट निकालते हैं तो फॉरम लार क्यों होता है पी इन टू आर इंटुटी अपॉन अंड़ो तो अगर रेट पर आनं है अगर रेट पर आट आप तु टाइम भी क्या होगा येश्ट में होग करना यह तो यह समें कोड़ लेकलन करने ए आपने मंसें यह मंट्स में यह ये येस में निकालना है क्या करना पड़ेगा तो टू येर्ज ब्लस एलेवं बाइट वैस्ट्व नास तू ये सिएगा इलेवं पैट्वल्ट तो इलेवें इशेर मेट फोल्टे एलेवें तुलेटर में उठाओ 2.91666 years वाई दो साल तो और रेडी हैं और यह years में अब आ गया यह भी क्या आ गया years में विया रहे हैं तो बस 2.9166 years अब आप formula लगा दो formula क्या है पांच लाख पांच लाख into rate है 12% into time है 2.91667 यह 666 चलता जा रहा है whole divided by 100 तोल कीज़े interest कितना आ गया तो आपना चब लोग है तो 5 lakh into 12 into 2.91666666666 7 last तक के लिए ना divided by 100 यह हो गया 1,75,000 1,75,000 तो आज मझे बताओ simple interest आगया 1,75 तो आज future value कितनी आएगे तो बैंक मेरा पैसा तो दे गई देगा तो मैंने लगाया था मैंने कितना लगाया था पांच लाख और interest के नाम पे मैंने और कितना बैंक मुझे कितना देगा 1,75,000 तो टोटल इतना हो गया 6,75,000 तो सभी गच्चों ने सहीं जवाब दिये, मदा आगया ये देख के, बोलो क्या ये बात समझा क्या, yes or no, where है, ऐसी किया क्या आपने solve भी, या आपने months में पूरा convert कर दिया होगा, वो भी तरीका है, या आपने पूरा months में ले लिया हो, चलो next, एक और example, example number 3, calculate, rate, of interest, calculate rate of interest, if, if, present value is Rs. 5,00,000, future value is Rs. 8,40,000, time is 4 years, चलो, चलो, हो जाओ, शुरू, अब आपको rate निकालना है, चल्दी से निकालिया है, थाओ. झाल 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 कि क्या बात है सभी का आंसर आ गया 17 17 17 क्या बात है सभी का आंसर आ गया 17 परसेंट प्रेयर गया 17 कैसे आया समझ में आया क्या कि सम्झाना है आ गया सभी को समझ में चलो चले कुछ और क्वेशिंस की प्रैक्टिस कर रहा है कुछ और क्वेशिंस की हम प्रैक्टिस कर रहा है आंसर बताईएगा हां इसकंवर 11 चल दी सब्सक्राइए जेए इसके पेहले आस नमबर 11 फिल्ट इतीन क्वेशिंस आपको आंसर बताना इंटीनों क्या सब्लूंट इसके पहले आजो क्रेशिंस किया नहीं चलो चल्दी करो 10, 11, 12 calculator में ही हो सकता लिख के practice करने का जर्बत ही नहीं calculator में हो सकता अऔरे का जरो फूरो प्ऱो है George में ही प्यूस यह करियों सकता झाल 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 तो आपको निकालना क्या था पहले तेंट वाले का आंसर जो आपने निकाला है 2100 वो गलत है तेंट वाले का इसने में को 2100 लिख के भेज़े वो गलत है वो 12100 है अरे क्वेशन क्या पूचा देखर एंसी क्यों में घुमाएंगा बिटा प्रेशन क्या पूचा है इप यू इन्वेस्ट देन दाउजन इन इन बैंक एक सिंपल इंट्रेस्ट सेविन पर सेट पर एंट वाड़ विल भी वाट विल भी अमाउन एड यांट अफ्री यहस तो अमाउन एट दिया इंट आफ यह उड़ यह मतलब वो क्या मांग रहा है फ्यूचर वैल्यू मांग रहा आप मुझे क्या बता रहो इक इस वैसे मैं वो चार ऑप्शन में का अंसर है क्या बात समझा है क्लियर हुआ है चला सेकेंड तो चिसका अंसर आ गया तेंट वाला 12100 वेरी गुड उनने पकड लिया कुछिन नमबर 11 तो क्वेशन नमबर 11 के किन आंसर आए हैं कई लोगों के वह भी ठेक कर लेते हैं मुकुल जी का आया है क्वेशन नमबर 11 का 2240 इशिका का भी 2240 और यह चंडर का भी खुश्वू का भी चलो चेक करते हैं 2000 is deposit in a bank for two years at simple interest of six percent how much will be the balance at the end of two years तो balance at the end of two years मतलब दो साल के बाद का balance क्या रहेगा वो यह पूछ रहा है थीक है तो 2000 का छे percent दो सालों के लिए 240 आता है तो बारा दो अजार 240 सही है answer 12 वालेगा टंडर का answer आ रहा है बारा परसें मुकुल का answer 11 परसेंट आ रहा है यहां पर difference है इशिक्वा का 10 परसेंट आ रहा है oh my god मजा जाएगा अब देखने में जाना मजाएगा इसका सही है 10 परसेंग यारा परसेंग बाराफ परसेंगी नन पताईए 10 परसेंट चेक करते हैं देखो क्या लिखा है find the rate of interest if the amount owed after six months is 1050 borrowed amount being 1000 इसका मतलब समझ वारा रहा है कि नहीं आ रहा question यह बोर रहा है कि आपने आज borrowings कर रखिए 1000 की और छे महीने बाद एक दो तीन चार पांच है छे महीने बाद वह एक हजार पचास हो रहा है यह चीज़ क्लियर है तो अब मुझे बताईए ध्यान से सोच समझ के जवाब दीचेगा आच टाइम उसने दे रखा है six months time is six months याद है months को हमें किसमें convert करना पड़ेगा years में तो क्या करने पड़ेगा divided by 12 तो पॉइंट फाइव यह सिंपल इंट्रेस्ट का फॉर्म सिंपल इंट्रेस्ट अगर दीखा जाए तो कितना हो गया एक हजार पचास future में होने वाला है जबकि आज कितना एक हजार आज हमने अगा बॉर्ण कर रखा एक हजार और छह महीन बाद हमें 1050 रुपह देना पर रहा है तो पचास रूपह जादा देना पड़ रहा है यह तो हमारा कि उनके का इंट्रेश्ट हो गया, हई आउर मारा इंक्रस्ट हो गया और क्योंकि इस सवाल सिंपल इंट्रेस्ट हो गया, तो आज अटे होता पी इन्तू आर इन्टू टी अपॉन हंडर् nom इस इवल टू श esty हे ठोल कर ले दू इज दू जिल ये दोवुन से यह 202 कैंशल 10 x .5 इस 5 आर इस इकोल टूफिटी देफोर अधर आर इस इकोल टू 10 परसेंट आर इस इकोल टू 10 परसेंट अच्छा मज़ेदार चीज बताता हूं आप ये चीज ना विदाउट विदाउट इतना सॉल करने के बिना भी कर सकते रहे रहे हिट एंट राइ मैठंड चिसे हम बोलता है सि यह फाउंडेशन में यह सिम एवाण डेशन में अगर आपने समझा होगा कि एक concept होता है hit and try hit and try hit and try क्या है आपको वो चार option दे रहा है जैसे 10% पर एनम का एक मिनेट के लिए मानिए वो पहला option दिया आपको 11% पर एनम फिर 10% पर एनम फिर 12% पर एनम और नन ऐसे चार options दिया तो इन चार में इसे कौन सा सही है आपको क्या करना है एक option उठाओ चेक करो कि आंसर सहीं आ रहे हैं कि नहीं चैसे की आपने लगाया है हजार और 6 महीने बाद 1050 वैल्यों आनी चाहिए मतला आपका simple interest कितना आना चाहिए द्रहाँ टेक करो calculator उठाओ थो एक हजार principle इंटी ग्यारा महिन इंटी ग्यारा परसें रेट इंटी पॉइंट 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 नहीं पॉइंट फाइव इंटु पॉइंट पाइव डिवाइड़ेड़ वाइट लिए करके देखो किये 50 के बराबर आहिए 50 के बराबर आ रहा है नई then This हम कहीं है इससे हम बोलते है इंट रिह करना यह कन्वेंशनल यह अगर आपको सब्चिक्ति बाता तो इस तरीके से आपको सॉल करना है लेकिन आप सब्जेक्टिव नहीं है ये चार आप्शन्स आएंगे आपको तो आप एक एक आप्शन के उठा के चेक कर सकते हैं कि यह बात समझा क्या तेर हुआ क्या कोई डाउट क्या तो कोई डाउट नहीं सब क्लियर है बहुत है चले है अब इसके आगे की बाते मेरि जुबान नहीं हम नेक्स क्रावस में कंटीनियू करें नेक्स क्रॉस आपकी कलग गोई धी टिession रप कंटीनिध में बाल बाल वैसे बताने का ज़र्वत इन सबढ़त ही नेवे है इस चला तो पांच मिरक आप्रेक है था पांच अकाउंट स्टार्ट करेंगे ठीक है कंपनी अकाउंट चले अभी के लिए टाटा बाई बाई